नकलची बंदर। एक टोपी बेचने वाला जब घूमते घूमते थक गया तो दोपहर के समय एक वट वृक्ष की घनी छाया के नीचे जाकर आराम करने लगा। ठंडी हवा पाकर उसे नींद आ गई। उस पेड़ के ऊपर कुछ बंदर बैठे थे। टोपी वाले को सोता देखकर बंदर उसकी टोपियाँ उठाकर ले गए और उन्होंने टोपियाँ पहन ली। जब टोपी वाले की नींद खुली तो वह टोपियाँ न पाकर इधर-उधर ढूँढने लगा। कुछ देर बाद जब उसकी नजर पेड़ पर गई तो उसने देखा कि बंदर टोपियाँ पहने हुए हैं। पहले तो उसने कुछ पत्थर फेंके, किंतु जब बंदर उसकी टोपियाँ लेकर इधर-उधर भागने लगे तो वह उदास हो गया। लेकिन थोड़ी देर बाद उसको एक उपाय सूझा कि बंदर हमेशा दूसरों की नकल करता है, इसलिए उसने अपने सिर की टोपी उतारकर फेंक दी। यह देखकर उन सभी बंदरों ने भी अपनी-अपनी टोपियाँ उतारकर फेंक दी। टोपी वाले ने अपनी सभी टोपियाँ उठा ली और प्रसन्न होकर घर चला गया। अतः ठीक ही कहा गया है कि हमें कभी भी मुसीबत के समय घबराना नहीं चाहिए।